नमस्कार, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Vastu Guru में। आज का एपिसोड बहुत महत्वपूर्ण है। आज के एपिसोड में हम चर्चा करने जा रहे हैं आपके घर के, फैक्ट्री के, मॉल के, बिजनेस यूनिट, होटल या फार्म हाउस में शौचालय की सही दिशा और सही स्थान की। जी हाँ, शौचालय हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। यदि आपका शौचालय सही स्थान पर और सही दिशा में होगा तो आपको शुभ फल देगा। यदि यह सही स्थान और सही दिशा में नहीं होगा तो यह आपको शुभ फल नहीं देगा, बल्कि शारीरिक, मानसिक और आर्थिक समस्याएं पैदा करेगा। यदि आप इन सारी समस्याओं से बचना चाहते हैं तो अपने घर आदि का शौचालय सही स्थान और सही दिशा में लगवाएं। इस एपिसोड को अंत तक देखें, आपकी सारी शंकाओं का समाधान हो जाएगा। इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें एवं बेल आइकॉन जरूर दबाइए, जिससे आने वाले एपिसोड की जानकारी आपको मिलती रहे। यदि आप वास्तुशास्त्र से संबंधित किसी भी शंका का समाधान करना चाहते हैं तो आप दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपॉइंटमेंट लेकर सलाह ले सकते हैं। प्राचीन काल में हमारे घर के अंदर शौचालय का कोई स्थान नहीं होता था, परंतु आज के परिवेश में यह असंभव है। शौचालय हमारे घर के अंदर भी होना चाहिए और घर के गेस्ट रूम के पास भी होना चाहिए, परंतु इसका सही स्थान पर होना और सही दिशा में होना बहुत आवश्यक है। आज के एपिसोड में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि किस दिशा में शौचालय का निर्माण भूल करके भी नहीं करवाना चाहिए। इन दिशाओं की संख्या पाँच है। इन पांचों दिशाओं की मैं विस्तृत चर्चा करूंगा और साथ ही इसके पड़ने वाले शुभ और अशुभ प्रभाव को भी मैं पूरी तरह से बतलाऊंगा, जिससे आपके मन में किसी प्रकार की शंका न रह जाए। आइए एक एक करके जानते हैं कि किस दिशा में और किस स्थान पर हमें शौचालय का निर्माण नहीं करवाना चाहिए। पहली दिशा है ईशान। जी हाँ, नॉर्थ और ईस्ट के कॉर्नर को हम ईशान क्षेत्र कहते हैं। ईशान का क्षेत्र भगवान का क्षेत्र होता है। यहाँ वास्तु देवता का सिर भी होता है। यहाँ पर पूजा घर या पूजा का स्थान बनवाना चाहिए, ना कि शौचालय। वास्तु देवता का सिर इसी स्थान पर होने के कारण सिर वाले स्थान को दूषित करने से घर में तरह-तरह की समस्याएं आती हैं, क्योंकि जब आप वास्तु देवता के सिर पर राहु को स्थापित करेंगे, यानी कि गंदगी फैलाएंगे, तो समस्याएं आएंगी ही। घर में कलेश, मुकदमेबाजी, मानसिक बीमारियां, गंभीर बीमारियां भी हो सकती हैं, क्योंकि ईशान क्षेत्र की सारी पॉजिटिव एनर्जी, सकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो जाएगी और सिर्फ निगेटिव एनर्जी यानी कि नकारात्मक ऊर्जा आपके घर पर प्रभावी होगी। इसका कोई भी निदान नहीं है। यदि आपके घर या बिजनेस यूनिट में शौचालय इस स्थान पर है तो आप ध्यान दीजिएगा, आपके घर में इस प्रकार की समस्याएं अवश्य होंगी और इसका कोई निदान नहीं है। यदि ऐसा है तो आप अपने घर से इस स्थान से शौचालय तत्काल हटवा दीजिए। दूसरी दिशा है आग्नेय यानी कि साउथ और ईस्ट के कॉर्नर। जी हाँ, साउथ ईस्ट के कॉर्नर का स्थान अग्नि देवता का स्थान होता है। इसे दूषित करना और अग्नि के स्थान पर पानी गिराना दोनों ही वर्जित है। यदि आप आग्नेय क्षेत्र में शौचालय का निर्माण करवाते हैं तो यह पेट से संबंधित रोग का कारण बन जाता है। लीवर, किडनी से संबंधित बीमारी, कॉन्फिडेंस लेवल में कमी आती है, जिससे आपका विकास अवरुद्ध हो सकता है तथा यह आपको आर्थिक रूप से भी नुकसान पहुंचाता है। इसलिए आग्नेय दिशा में भी भूल करके शौचालय का निर्माण नहीं करवाना चाहिए। Sauchalay ke Nirman से बचने के लिए तीसरी दिशा है नैऋत्य यानी कि साउथ वेस्ट का कॉर्नर। हालांकि बहुत से वास्तुशास्त्री इस बात की सलाह देते हैं कि आप नैऋत्य क्षेत्र में शौचालय का निर्माण कर सकते हैं, परंतु मेरे अनुसार शौचालय का निर्माण नैऋत्य क्षेत्र में भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि मैंने यह पाया है कि वास्तु चक्र के 45 देवताओं में से एक पितृ का स्थान यह होता है एवं यह राहु का भी क्षेत्र होता है, परंतु इस दिशा में शौचालय का निर्माण कराने से राहु अत्यंत मजबूत हो जाता है। अतः इससे बचना चाहिए, क्योंकि इससे घर के सुख शांति में कमी, बीमारियों में वृद्धि होती है। देखा गया है कि इस स्थान पर शौचालय होने से घर में विवाह आदि में भी अड़चनें पैदा होती हैं। अतः इस दिशा में शौचालय का निर्माण करने से बचना चाहिए। जी हाँ, शौचालय का निर्माण नैऋत्य में नहीं करवाना चाहिए। चौथा स्थान है उत्तर यानी कि नॉर्थ। इस क्षेत्र के स्वामी कुबेर देवता होते हैं, जो कि धन के खजांची माने जाते हैं। इस पर शौचालय बना करके इसे दूषित नहीं करना चाहिए। इससे आपके पास धन का हमेशा अभाव बना रह सकता है, आपस में संबंध खराब हो सकते हैं। तो इस स्थान पर शौचालय का निर्माण नहीं करवाना चाहिए। और हाँ, इस स्थान पर किचन यानी कि रसोई घर का भी निर्माण नहीं कराना चाहिए। रसोई घर का निर्माण किस स्थान पर करवाएं, इसके लिए भी मैंने एक एपिसोड बना रखा है, उसे भी देख लें। पांचवा स्थान है नॉर्थ और ईशान के बीच का क्षेत्र, जी हाँ, उत्तर और नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर के बीच का क्षेत्र जो पूरब में आता है अथवा उत्तर में आता है, इस क्षेत्र में भी शौचालय का निर्माण नहीं करवाना चाहिए। यह स्थान वैद्य का स्थान होता है या मेडिसिन प्लेस भी हम इसको कह सकते हैं। इस स्थान पर भी शौचालय का निर्माण करने से हमें बचना चाहिए। साथ ही पूर्व दिशा में भी शौचालय का निर्माण नहीं करवाना चाहिए, क्योंकि पूर्व से सूर्य देवता घर में ऊर्जा का संचार करते हैं, यह उसमें बाधा पैदा करता है और साथ ही तरह-तरह की बीमारियां और परेशानी भी लाता है। कुल मिलाकर के घर के पूर्वी या उत्तरी क्षेत्र में शौचालय का निर्माण करने का मतलब है समस्याओं को आमंत्रण देना। तो आज के एपिसोड में मेरे द्वारा बताई गई दिशाओं में शौचालय के निर्माण से बचें, जिससे आपके घर में समस्याएं पैदा न हों। यदि समस्याएं आने वाली भी हों तो वह टल जाएं। शौचालय का निर्माण किस दिशा में करवाना चाहिए, इसके लिए मैंने एक अलग से एपिसोड बना रखा है, उसे अवश्य देखें ताकि आप सही स्थान पर शौचालय का निर्माण सही ढंग से करवा सकें। आज का एपिसोड कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बतलाइएगा। यदि आप वास्तुशास्त्र से संबंधित किसी भी शंका का समाधान करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। मिलते हैं अगले एपिसोड में नई जानकारी के साथ। देखते रहिए आपका अपना चैनल Vastu Guru. नमस्कार।